और एक शिंतावाली खबर आ रही है वाडिया हिमाले भू सनसान के वैग्यानिक ने बड़ा दाव किया है उनका खहना है कि उत्तराखंड में तुर्किय जैसा भीचल भूकम पा सकता है उत्राखंड में बड़े मैगनिट्यूट के भूकम की आशंका है और वैग्यानिक कालाचान साई जो की डारेक्टर भी है उनका ये दावा है बड़े भूकम की आशंका है और वाडिया हिमाले भूविग्यान संस्तान के डारेक्टर है कालाचान साई उन्होंने ये दावा कि वाडिया है वैज्ञानिक रिसर्च के आधार पर और उनका कहना है कि उत्राखंड में तुर्कियों जैसा बड़ा भूकम पा सकता है और उत्राखंड में बड़े मैगनीट्यूट के भूकम की आशन का बढ़ गई है तो आप देखें साल दर साल जो तुलनाएं होती हैं भूगर विज्ञान की उसके आधार पर वाडिया हिमाले भूगर विज्ञान संस्तान के डारेक्टर काला चांद साई ने ये दावा किया है कि उत्राखंड भी उसी खत्रे के दिवार पर बैठा हुआ है जिसमें तुर्कियों जैसा भारी भूकंप आ सकता है बड़ी मेगनिक्यूट वाला भूकंप आ सकता है और बड़े भूकंप की आशंग का बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है वाडिया है माले भूविज्यान संस्तान के डारेक्टर है काला चांद साई जिन्होंने ये दावा किया है और ये आशंग का ज़ताई है तुर्कियान किस तरीके के हालात हैं वो सब देख रहे हैं और अब डर उत्तराखंड को लेकर है इस वक्त की बड़ी और चिंता जनक खबर और चिंता जनक खबर ये है कि तुर्किया जैसा भूकंप उत्तराखंड में आ सकता है कॉन्वर्जेंस का बजा से क्रस्टल स्वाटिनिंग हो रहा है तो इसमें साब सार्फेस में बहुत तरी एनरजी अकुमुलेटेट हो रहा है जब भी किधर हम लोग को फॉल्ट्स और फ्रैक्चर जोन्स मिलता है जिसके थुरू अकुमुलेटेट एनरजी रिलीज हो जाता है टाइम टू टाइम इन दी फॉर्म आर्थक्वेक फ्रम सेस्मोलोजिकल स्टाडी फ्रम जी पीए स्टाडी यहां पर हम लोग को जो सईटिस्ट काम करता है तो लोगों को पता चला है जो convergence rate का बजा से इतना सारी energy accumulated है अगर उतना energy निगलेगा तो अब it can generate a major earthquake और great earthquake Since entire Himalayan belt जिसमें उत्राखांडी is also one of the Indian Himalayan state इहाँ ज्यादा संग्वेदन सिल है इसलिए एक कहा रहूं ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी